नमस्कार, आप देख रहे हैं दैनिक दर्पण टुडे और मैं आपके साथ रेणु चौहान।
असहाय को छोड़ा वृद्धाश्रम, मांगकर खाकर चलाता है जीविका। खतौली, इलाहाबाद से रतनपुरी थाने के समीप स्थित मंदिर में पहुंचे एक असहाय मांगने खाने वाले व्यक्ति को चिकित्सक परीक्षण के लिए एम्बुलेंस की सहायता से स्वास्थ्य केंद्र लाया गया। परीक्षण के बाद उसे एस डी एम ने वृद्धाश्रम छोड़ने के निर्देश दिए। वृद्धा आश्रम के पदाधिकारियों ने बताया कि यहां पर साठ साल से ऊपर के असहाय वृद्धों को ही रखा जाता है, लेकिन यह कम उम्र है, इसके पास कोई पहचान पत्र भी नहीं है। एस डी एम के आदेश के बाद lockdown के दौरान पंद्रह दिन के लिए रखा जा रहा है, उसके बाद उसे भेज दिया जाएगा।
इसे जब चौदह तारीख तक रखना है।
नहीं नहीं, वो नहीं रख सकते।
नहीं सर, हम ऐसे नहीं रहते, हमारी मैडम क्यों अभी हमारे अफगानिस्तान को आया था, सारे अधिकारियों ने हटा दिया।
एक बार ऐसा हो गया है, अभी एक आ गया था, बस सारे अधिकारियों ने हाथ खड़े कर दिए कि हम नहीं जिम्मेदारी ले सकते।
अभी rajasthan में कैसे चलेंगे, rajasthan में देखा तो नहीं है इसको।
रेखा सिंह है, आवासीय वृद्धाश्रम खतौली वृद्धाश्रम।
रे रेखा जी, ये जो है एम्बुलेंस द्वारा जो है एक व्यक्ति को लाया गया है, कितने दिन के लिए यहाँ पर रखा जाएगा?
सर हमारे यहाँ पर साठ वर्ष प्लस वृद्ध लिए जाते हैं और ये उम्र के कम लग रहे हैं तो हम इनको हम नहीं ले सकते, लेकिन जब ए डी एम सर का हम पे ऑर्डर आया है तो हम इनको सिर्फ पंद्रह दिन lockdown तक ही रख सकते हैं,
पंद्रह तारीख।
पंद्रह तारीख तक।
किन नियम किन नियमों का जो है पालन जो है यहाँ पर होता है, किन किन लोगों को यहाँ पर रखा जा सकता है इस lockdown में?
यहाँ पर वैसे तो असहाय वृद्ध ही रहते हैं यहाँ पर, जिनका बिल्कुल कोई नहीं होता है उन्हीं वृद्धों को रहता है और साठ साल प्लस वृद्धों को ही रखा जाता है। लेकिन इनके पास कोई I D नहीं है, प्लस ये बाहर से आए हुए हैं, तो हमारी मजबूरी है, हम इनको रख नहीं पाएंगे।
बताएं।
मेरा नाम है राजपाल सिंह यादव।
राजपाल यादव जी, क्या सूचना प्राप्त हुई थी?
सूचना मुझे जो रतनपुरी एस आई साहब हैं, उन्होंने कॉल की एक सौ आठ पे, बोले एक पेशेंट है मंदिर में, ये इलाहाबाद से आया था किसी तरीके से। फिर उन्होंने कहा कि वो इसे चेकअप कराओ, इसका चेकअप के बाद इसे हॉस्पिटल या जहाँ वो जो लोग डॉक्टर साहब बोले वहाँ उसे छोड़ देना। फिर उसके बाद जब प्रभारी खतौली जो हॉस्पिटल के प्रभारी है, उन्होंने डी एम साहब से बात की, उन्होंने कहा ऐसा है अगर नॉर्मल है तो वृद्धाश्रम में छोड़ दो।
अब यहाँ पर आप लेकर आए ने,
हम्म जी
यहाँ पर रखे गए हैं,
जी।
कितने दिन के लिए रखे गए?
ये मैडम बोल रही है पंद्रह दिन तक, पंद्रह दिन तक ही काफ़ी है। वही एस डी एम साहब बोल रही थी कि पंद्रह तारीख के बाद मार्केट खुल जाएंगी, उसके बाद ये मांग खा लेगा जहाँ भी जैसा भी कटेगा अपना टाइम।